हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल tettricks पर। मैं हूं निशांत पाठक और आज हम चर्चा करेंगे अपने ctet paper 2 के सोशल साइंस सेगमेंट की, जिसमें Polity यानी राज्य व्यवस्था को शामिल किया गया है। चलिए शुरू करते हैं अपने चैप्टर 3 को, जिसमें स्थानीय सरकार या लोकल गवर्नमेंट को शामिल किया गया है। ये सभी वीडियोस आपको आगामी CTET की परीक्षा के लिए प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, जो आपके इस प्रिपरेशन में मददगार साबित हो सकते हैं। और ये सभी वीडियोस आपको हमारे इस चैनल पर फ्री में प्रोवाइड करवाए जाएंगे। साथ ही साथ आप यहाँ पर पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने चैप्टर 3 को। इससे पहले चैप्टर 2 और 1 को हमने बाकायदा डिस्कस किया था, तो आज हम अपने चैप्टर 3 को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर ये सिलेबस है, जहाँ पर आज हम अपने स्थानीय सरकार के टॉपिक की चर्चा करेंगे। आखिर ये स्थानीय सरकार है क्या, लोकल गवर्नमेंट है क्या। तो यहाँ पर हम इस चैप्टर में कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। पहला होगा स्थानीय सरकार का, दूसरा ग्राम सभा का, तीसरा ग्राम पंचायत का, चौथा ग्राम सभा और ग्राम पंचायत में जो डिफरेंस है, अंतर है, वह भी देखेंगे। ग्राम सभा की विशेषताएं क्या हैं, कार्य क्या है, अधिकार क्या है, पंचायती राज देखेंगे, वार्ड सभा, सरपंच का चुनाव, पंचायत समिति देखेंगे, नगर प्रशासन और नगर पालिका देखेंगे, जिला परिषद और पार्षद देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं स्थानीय सरकार से। तो यहाँ पर ये पहला पॉइंट देखते हैं। स्थानीय सरकार जन प्रशासन का एक रूप है जो अधिकांश जगहों पर किसी राज्य या राष्ट्र की सबसे निचली श्रेणी की प्रशासनिक इकाई होती है, सबसे निचली श्रेणी की। नेक्स्ट, इसके ऊपर जिले, प्रांत, राज्य या राष्ट्र का प्रशासन होता है, जिसे राजकीय सरकार, राष्ट्रीय सरकार, संघीय सरकार इत्यादि नामों से जाना जाता है। भारत एक संघ है तो संघीय सरकार है। नेक्स्ट, स्थानीय सरकारों के पास वह अधिकार होते हैं जो संवैधानिक रूप से विधेयकों द्वारा उन्हें प्रदान किए जाते हैं। किन्हें? स्थानीय सरकारों को। जो विधेयक शामिल किया गया है, 73वां संविधान संशोधन विधेयक और 74वां संविधान संशोधन विधेयक, इसी के माध्यम से स्थानीय सरकारों को शक्तियां प्रदान की गई हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपनी ग्राम सभा की। ग्राम सभा का मतलब ग्राम पंचायत का गठन करने हेतु किसी एक गांव या एक से अधिक गांव के समूहों के मतदाताओं की सूची में शामिल कुल व्यक्तियों की संस्था से है। जो ग्राम सभा है तो वहाँ के मतदाता जितने हैं वे सभी किसके सदस्य हैं? इस ग्राम सभा के। नेक्स्ट, ग्राम सभा की परिभाषा के अनुसार कम से कम 200 या उससे ज़्यादा लोगों की जनसंख्या होनी चाहिए, तब क्या बनती है? एक ग्राम सभा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम पंचायत की। तो ग्रामीण क्षेत्र में विकास के कार्य और मूलभूत योजनाओं हेतु ग्राम सभा द्वारा एक कार्यकारी संस्था जिसे ग्राम पंचायत कहते हैं का गठन या निर्माण किया जाता है। किसके द्वारा? ग्राम सभा के द्वारा, जिसका उम्मीदवार ग्राम सभा के सदस्य सूची में शामिल होता है और उचित चुनाव के माध्यम से ग्राम पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। जितने भी ग्राम सभा के सदस्य हैं उन्हीं के बीच से ग्राम पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव कर लिया जाता है एक बढ़िया चुनाव प्रक्रिया के द्वारा। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत को ग्राम स्तर पर कार्यपालिका की संज्ञा दी गई है। किस स्तर पर? ग्राम के स्तर पर। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम सभा और ग्राम पंचायत में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पर हम ये कॉलम देख सकते हैं, एक तरफ ग्राम सभा है, एक तरफ ग्राम पंचायत है। तो ग्राम सभा ग्राम सभा एक पंचायत क्षेत्र के रहने वाली सभी वयस्क जनता की सभा होती है। इसमें सिर्फ एक गांव भी हो सकता है या एक से ज़्यादा भी गांव शामिल हो सकते हैं। जबकि ग्राम पंचायत पूरे गांव के हित में निष्पक्ष रूप से काम करती है। इसमें ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। क्यों? क्योंकि उसी के द्वारा इसका गठन किया जाता है। ग्राम सभा की बैठक में ग्राम पंचायत अपनी योजनाएं लोगों के सामने रखती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम सभा का विघटन कभी नहीं होता। इसे ग्राम पंचायत की निगरानी इकाई भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये मतदाता सूची में शामिल होते हैं। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत पंचायती राज की सबसे छोटी और निर्वाचित इकाई है जो पाँच वर्ष बाद विघटित हो जाती है, उससे पहले विघटित की जा सकती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम सभा के मुखिया ग्राम प्रधान होते हैं। ग्राम पंचायत का प्रमुख भी सरपंच या ग्राम प्रधान होता है। सरपंच के अलावा प्रत्येक वार्ड से वार्ड पंच भी चुने जाते हैं जो अपने वार्ड को प्रतिनिधित्व प्रदान करते हैं। तो एक प्रधान है, चाहे ग्राम सभा का मुखिया हो उसे भी ग्राम प्रधान कहते हैं, ग्राम पंचायत उसे भी सरपंच या ग्राम प्रधान ही कहते हैं। और इसके अलावा भी वहाँ के वार्ड से कुछ सदस्य चुने जाते हैं जो अपने वार्ड का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब हम देखते हैं ग्राम सभा की विशेषताएं। ग्राम सभा एक निगरानी इकाई है जो ग्राम पंचायत के कामों पर नज़र रखती है। इसके सदस्यों को ग्राम पंचायत के प्रतिनिधियों को चुनने का अधिकार होता है। ग्राम सभा एक स्थायी निकाय है जो कभी भंग नहीं होती, जैसा कि संसद का राज्यसभा सदन होता है, जैसा कि राज जो राज्य के विधानमंडल हैं उनका उच्च सदन होता है या विधान परिषद होता है। यह भी क्या है? स्थायी सदस्य। नेक्स्ट, सभी मतदाता इसके आजीवन सदस्य रहते हैं। ग्राम सभा में स्वयं जनता की उपस्थिति होती है। किसमें? ग्राम सभा में। नेक्स्ट, यह कभी विघटित नहीं होती, यह अखंड और स्थायी होती है। इनके सदस्यों का चुनाव नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये सभी मतदाता सूची में शामिल होते हैं और मतदाता सूची में वही लोग शामिल होंगे जिनकी उम्र 18 साल या इससे ऊपर होगी।
नेक्स्ट, ग्राम सभा के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा ग्राम विकास अधिकारी नियुक्त किए जाते हैं, जो ग्राम सभा के सदस्यों के प्रति उत्तरदायी होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? बीडीओ। नेक्स्ट हम बात देख करते हैं ग्राम सभा के कार्यों की। सही मायनों में ग्राम सभा गांव के सभी कामों की निगरानी करती है। कौन? ग्राम सभा। नेक्स्ट हम देखते हैं पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में ग्राम सभा को मान्यता दी गई है। किसमें? पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में। नेक्स्ट, स्थानीय स्वशासन में ग्राम सभा को गांव को विकास के पथ पर ले जाने की जिम्मेदारी दी गई है, इसीलिए ग्राम सभा को गांव की सरकार कहते हैं। क्यों? क्योंकि वह गांव को विकास के मार्ग पर ले जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम सभा पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोक सकती है। इस तरह से ग्राम सभा चुने हुए प्रतिनिधियों पर नज़र रखने और लोगों के प्रति उन्हें जिम्मेदार एवं जवाबदेह बनाने में बहुत से महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कौन? ग्राम सभा। नेक्स्ट, कुछ राज्यों में ग्राम सभाएं काम करवाने के लिए समितियां भी बनाती हैं। उदाहरण के लिए निर्माण समिति, अगर गांव में एक सामुदायिक केंद्र का भवन बनवाना है तो यह काम निर्माण समिति करेगी। इन समितियों में कुछ सदस्य ग्राम सभा के तथा कुछ पंचायत के शामिल होते हैं। किसमें? समिति में। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम पंचायत के कार्य और अधिकार। तो गांव में विकास कार्यों में सहायता करना किसकी? ग्राम पंचायत। नेक्स्ट, किसी योजना को लागू करने हेतु गांव के योग्य लाभान्वित होने वालों की पहचान करना यदि ग्राम सभा नहीं कर पाती है तो कौन करेगा? ग्राम पंचायत। नेक्स्ट हम बात करते हैं गांव के भीतर रोजगार, शिक्षा व स्वास्थ्य संबंधी विषयों पर कार्य करना, ये किसकी जिम्मेदारी? ग्राम पंचायत की। नेक्स्ट हम बात करते हैं गांव में ऊर्जा, सड़क व ग्राम विकास से जुड़े सभी मुद्दों पर कार्य करना या उचित स्तर पर सरकार के समक्ष रखना, यह कार्य किसका है? ग्राम पंचायत का। नेक्स्ट, गांव के योग्य बालक बालिकाओं को छात्रवृत्ति का स्वीकरण और आवंटन करना किसका कार्य है? ग्राम पंचायत का। गांव के गरीब परिवार एवं बुजुर्गों के लिए पेंशन और अन्य सुविधा का लाभ देना भी इसका कार्य है। नेक्स्ट, राशन या सार्वजनिक वितरण प्रणाली द्वारा सस्ते मूल्य पर खाद्य का लाभ देना भी इसका कार्य है। नेक्स्ट, प्रावधानानुसार ग्राम सभा की नियमित बैठक भी बुलाना ग्राम पंचायत का अहम कार्य है, क्योंकि बिना बैठक के के अलावा कोई भी जवाबदेही नहीं हो सकती। हम बात करते हैं पंचायती राज की। तो पंचायती राज संस्था भारत में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की एक प्रणाली है। पंचायती राज व्यवस्था ग्रामीण क्षेत्र में समस्त वर्गों के लोगों की लोकतंत्र में अधिकतम भागीदारी दर्ज करवाने के लिए हमारे देश में पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया है, जो उन्नीस सौ बानवे में संशोधन करके शामिल किया गया था। नेक्स्ट, अनुच्छेद 40 जो नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है।
अनुच्छेद 40 भारतीय संविधान के भाग चार में नीति निर्देशक सिद्धांतों में कहा गया है कि राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाएगा। कौन? राज्य। और उनको ऐसी शक्तियाँ और प्राधिकार प्रदान करेगा जो उन्हें स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने के लिए योग्य बनाने के लिए आवश्यक हों। तो ये किसमें बताया गया है? अनुच्छेद 40 में, जो किसमें शामिल है? संविधान के भाग चार के नीति निर्देशक तत्वों में। नेक्स्ट, पीआरआई या पंचायती राज संस्थाएँ को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से जमीनी स्तर पर लोकतंत्र को साकार करने के लिए संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था और इसे देश में ग्रामीण विकास का कार्य सौंपा गया था। इस अधिनियम ने भारत के संविधान में एक नया भाग नौ जोड़ा और इस भाग में पंचायतों के लिए अनुच्छेद 243 से अनुच्छेद 243 ओ तक नए प्रावधान शामिल किए गए। किस अधिनियम के द्वारा? इस पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। नेक्स्ट, इसके अलावा अधिनियम ने संविधान में एक नई ग्यारहवीं अनुसूची भी जोड़ी है। इस अनुसूची में पंचायतों को उनतीस कार्यात्मक मदें या कार्य शामिल किए गए हैं। यह अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी से संबंधित है, जिसमें इसे कार्यों को आवंटित किया गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने वर्तमान स्वरूप और संरचना में पंचायती राज संस्थाओं ने अपने अस्तित्व के 30 वर्ष पूरे कर लिए हैं। हालाँकि ज़मीनी स्तर पर विकेंद्रीकरण और लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए आगे बहुत कुछ किया जाना अभी बाकी है। तो राज्य की विधानसभा द्वारा पंचायती राज अधिनियम पारित किया गया राजस्थान, ठीक है। इस अधिनियम के आधार पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती राज का उद्घाटन किया था। किसने? प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, गाँव का कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष से अधिक हो, जिसका नाम गाँव की मतदाता सूची में शामिल हो, जिसे मतदान करने का अधिकार हो, वह ग्राम सभा का सदस्य होता है। जिसे भी मतदान करने का अधिकार प्राप्त है वह ग्राम सभा का सदस्य है, इसीलिए यह विघटित न होने वाली संस्था है। नेक्स्ट, 1 अप्रैल 2011 से ग्राम सचिवालय व्यवस्था को सभी जिलों में लागू कर दिया गया है। इस व्यवस्था के अंतर्गत प्रत्येक माह की 5, 12, 20 और 27 तारीख को ग्राम पंचायत पर ग्राम पंचायत स्तरीय सभी विभागों के कर्मचारी उपस्थित रहकर आम जन के कार्य को संपन्न करते हैं। कब कब करते हैं? यहाँ पर 5 तारीख, 12, 20 और 27 तारीख को। नेक्स्ट हम देखते हैं, राज्य की समस्त पंचायतों में 1 मई, 15 अगस्त, 2 अक्टूबर, 26 जनवरी को ग्राम सभा की बैठक अनिवार्य रूप से आयोजित की जाती है।
वार्ड पंचों की संख्या गांव की जनसंख्या के आधार पर निर्धारित की जाती है। किनकी? वार्ड पंचों की संख्या अगर जितनी ग्राम पंचायत है उसे वार्ड पंच वार्ड पंचायतों में भी शामिल मतलब बांट दिया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, वर्तमान में लगभग 500 की आबादी पर एक वार्ड के गठन का प्रावधान है, जो अलग अलग राज्यों के लिए अलग अलग हो सकती है। नेक्स्ट, इन्हीं वार्ड से एक पंचायत सदस्य या वार्ड पंच निर्वाचित किया जाता है। नेक्स्ट, सरपंच और इसके वार्ड सदस्यों के निर्वाचन के बाद राज्य निर्वाचन आयोग ग्राम पंचायत को गठित करने गठित करने की घोषणा कर देता है। नेक्स्ट हम देखते हैं वार्ड सभा आखिर क्या है। वार्ड सभा ग्राम सभा की तरह पंचायत वृत्त के वार्डों में वार्ड सभा का भी प्रावधान है। हर वार्ड सभा में उस वार्ड के सभी वयस्क व्यक्ति सदस्य होते हैं। इस वार्ड सभा के प्रतिवर्ष कम से कम दो बैठकें आयोजित करनी होती हैं। वार्ड सभा की बैठक के लिए गणपूर्ति सदस्यों की कुल संख्या का दसवां हिस्सा या एक बटे दस होती है, जिसे क्या कहा जाता है? कोरम। तो कोरम कितना है? कोरम कितना है? एक बटे दस। नेक्स्ट हम देखते हैं ग्रामीण स्वशासन त्रिस्तरीय संरचना है। कौन कौन सी? पहली ग्राम पंचायत, फिर विकास खंड, फिर जिला पंचायत। हमारे मतलब राज्य राज्य हमारे राज्य राजस्थान के तैंतीस जिलों में तैंतीस जिला परिषद, तीन सौ बावन पंचायत समितियाँ और ग्यारह हज़ार तीन सौ इकतालीस ग्राम पंचायत वर्तमान में कार्यरत हैं। तो ये कहाँ पर हैं? राजस्थान में। हर राज्य की अपनी अलग अलग हैं। नेक्स्ट, दो अक्टूबर 2010 को पांच विभागों शिक्षा, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, महिला एवं बाल विकास, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता तथा कृषि विभाग की गतिविधियां व कर्मचारी पूरी तरह से पंचायतों को सौंप दिए गए हैं। कब? दो अक्टूबर 2010 को। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत लोकतंत्र की पहली राजनीतिक इकाई है। अब हम देखते हैं सरपंच का चुनाव। ग्राम पंचायत के चुनाव सभी मतदाताओं द्वारा किया जाता है। पंचायत चुनावों को राज्य चुनाव आयोग द्वारा कराया जाता है। पंचायत के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, उससे पहले भी इन्हें हटा दिया जा सकता है। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत का सचिव सरकारी कर्मचारी होता है। सचिव का प्रमुख कार्य ग्राम पंचायत के दस्तावेजों पर महत्वपूर्ण कागजात के रिकॉर्ड रखना है, बैठकों की कार्रवाई लिखना आदि है। किसका? ग्राम पंचायत सचिव का। नेक्स्ट हम बात करते हैं पंचायत समिति की। तो पंचायत समिति ग्राम पंचायत तथा जिला परिषद को जोड़ने वाली एक महत्वपूर्ण कड़ी है। पंचायत समिति में प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा कुछ सदस्य चुने जाते हैं। यही सदस्य मिलकर पंचायत समिति के मुखिया यानी प्रधान तथा उप प्रधान को चुनते हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? बीडीसीस।
नेक्स्ट हम बात करते हैं पंचायत समिति सदस्य के लिए 25 वर्ष या उस अधिक आयु वाला होना चाहिए। सदस्य बनने के लिए कितना? 25 वर्ष। नेक्स्ट, उस क्षेत्र का मतदाता चुनाव लड़ सकता है। निर्वाचित सदस्यों के अतिरिक्त प्रत्येक जिले से संबंधित विकास खंड के स्तर में आने वाली समस्त ग्राम पंचायतों के सरपंच तथा उस क्षेत्र के विधायक भी पंचायत सदस्य, पंचायत समिति के सदस्य होते हैं या हो सकते हैं, उन्हें भी शामिल कर दिया जा सकता है। नेक्स्ट, पंचायत समिति के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम पंचायत क्षेत्र के अलग अलग वार्डों से प्रतिनिधि चुने जाते हैं, जिन्हें हम वार्ड पंच कहते हैं। वार्ड पंचों द्वारा अपने में से किसी एक को उप सरपंच चुना जाता है। ग्राम पंचायत का मुखिया सरपंच कहलाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोतों की। तो देखते हैं, घरों और बाजारों पर लगाए जाने वाले कर से मिलने वाली राशि विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजनाओं की राशि जो जनपद एवं जिला पंचायत द्वारा आती है। कहाँ पर? जिला पंचायत के पास। नेक्स्ट, समुदाय के काम करने के लिए मिलने वाला दान। नेक्स्ट, पंचायत में अच्छे काम करने के लिए पंचों को निर्मल ग्राम पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। किसके? निर्मल ग्राम पुरस्कार से अच्छे काम करने के लिए। नेक्स्ट, पंचायत के तीन स्तर हैं। भारत में लाखों गांव हैं। उन सभी गांवों में अच्छी व्यवस्था बनाए रखने के लिए गांव का एक प्रशासनिक ढांचा होता है। नेक्स्ट, पंचायती राज व्यवस्था लोकतांत्रिक सरकार की पहली पीढ़ी, पहली सीढ़ी है। नेक्स्ट, पंचायती राज व्यवस्था में लोगों की भागीदारी दो और स्तरों पर होती है। नेक्स्ट, एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायत होते हैं। पंचायत समिति के ऊपर जिला पंचायत या जिला परिषद होती है। यह तीसरा स्तर होता है। ग्राम पंचायत के बाद दूसरा स्तर विकास खंड का होता है, इसे जनपद पंचायत या पंचायत समिति भी कहते हैं। यहाँ पर हम ऐसे देख सकते हैं, अगर शीर्ष क्रम देखा जाए तो हम यहाँ पर ग्राम पंचायत को रख सकते हैं, यहाँ पर पंचायत समिति को रख सकते हैं जो अपने ब्लॉक स्तर पर होती है। यहाँ पर हम जिला पंचायत को रख सकते हैं जो जिला के स्तर पर होती है। तो ये एक शीर्ष क्रम है। तो सबसे निचले स्तर पर ग्राम पंचायत, फिर इससे ऊपर पंचायत समिति जहाँ पर ये ब्लॉक पंचायत जिसके ब्लॉक प्रमुख होते हैं, और यहाँ पर ये जिला पंचायत जिसका जिला पंचायत अध्यक्ष होता है। अगर हम उसकी शक्तियों की बात करें तो पिरामिड उल्टा हो सकता, उल्टा हो जाता है। क्यों? क्योंकि जिला पंचायत की जो शक्ति होती है वह पंचायत समिति से ज़्यादा होती है और सबसे कम ग्राम पंचायत की होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, जिला परिषद एक जिले के स्तर पर विकास की योजनाएँ बनाती है। पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायतों में आवंटित राशि के वितरण की व्यवस्था करती है। कौन? जिला परिषद। नेक्स्ट हम देखते हैं राजस्व विभाग का कार्य क्या होता है। तो ज़मीन को नापना और उसका रिकॉर्ड रखना पटवारी का मुख्य काम होता है। अलग अलग राज्यों में इसे भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है, जैसे पटवारी, लेखपाल, कर्मचारी, ग्रामीण अधिकारी, कानूनगो आदि। नेक्स्ट, प्रत्येक पटवारी कुछ गाँव के लिए जिम्मेदार होता है। पटवारियों के पास खेत नापने के अलग अलग तरीके होते हैं। कई जगह पर वे एक लंबी लोहे की जंजीर का इस्तेमाल करते हैं जिसे जरीब कहा जाता है। जरीब ज़मीन नापने की एक लंबी लोहे की जंजीर होती है। नेक्स्ट, पटवारी किसान से भूमि कर भी इकट्ठा करता है और सरकार को अपने क्षेत्र में उगने वाली फसलों के बारे में जानकारी देता है। यह काम वह अपने रिकॉर्ड के आधार पर करता है। वह अपने रिकॉर्ड को समय समय पर अद्यतन या जांच भी करता है, क्योंकि लोग अपने क्षेत्र में बदलाव करते रहते हैं। नेक्स्ट, इन सब का हिसाब रखना सरकार के राजस्व विभाग विभाग का कार्य होता है। इस विभाग के वरिष्ठ लोग इस काम का निरीक्षण करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं नगर प्रशासन। तो शहर भारतीय जनगणना के मानक के अनुसार शहर से तात्पर्य उन क्षेत्रों से है जहां कम से कम पाँच हज़ार की जनसंख्या हो और उनमें से पचहत्तर प्रतिशत लोग खेती बाड़ी छोड़कर दूसरा काम कर रहे हों। उस उस क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो तो वह क्या है? शहर है शहर है। नेक्स्ट, नगर निगम। वे बड़े शहर जहाँ जनसंख्या पाँच लाख से ज़्यादा हो और वहाँ सालाना आय एक करोड़ से ज़्यादा हो तो वहाँ नगर निगम बनाए जाते हैं। वर्तमान में राजस्थान में कुल नगर निकाय दो सौ तेरह नगर निगम हैं। इनमें से नगर पालिका एक सौ अड़सठ, नगर परिषद पैंतीस तथा नगर निगम दस हैं। नेक्स्ट, बारहवीं अनुसूची। संविधान की बारहवीं अनुसूची में नगरीय संस्थाओं को अठारह कार्यों का उल्लेख किया गया है। किसमें? बारहवीं अनुसूची में। नेक्स्ट, चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा शहरी निकाय संस्थाओं को कानूनी अधिकार दिया गया है, जिसके माध्यम से एक बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें कुल कितने कार्यों का उल्लेख है? अठारह कार्यों का। नेक्स्ट हम बात करते हैं शहरी स्थानीय निकायों की। तो शहरी स्थानीय निकायों की स्थापना लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से की गई है। भारत में आठ प्रकार के शहरी स्थानीय निकाय विद्यमान हैं, जैसे नगर निगम, नगर पालिका, अधिसूचित क्षेत्र समिति, नगर क्षेत्र समिति, छावनी बोर्ड, टाउनशिप, बंदरगाह ट्रस्ट, विशेष प्रयोजन एजेंसीज।
नेक्स्ट, केंद्रीय स्तर पर नगरीय स्थानीय शासन या निकाय का विषय निम्नलिखित तीन मंत्रालयों द्वारा देखा जाता है। वर्ष 1985 में शहरी विकास मंत्रालय अब आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय को एक अलग मंत्रालय के रूप में बनाया गया था। कब? 1985 में। छावनी बोर्डों के मामले में रक्षा मंत्रालय, केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में गृह मंत्रालय इसमें अग्रणी भूमिका निभाता है। नेक्स्ट, वर्ष उन्नीस सौ बानवे में शहरी स्थानीय सरकार से संबंधित चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम पी वी नरसिम्हा राव की सरकार द्वारा प्रस्तुत किया गया, जो एक जून उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ। नेक्स्ट, इसके द्वारा संविधान में भाग नौ ए ए को जोड़ा गया, जिसमें कुल, जिसमें अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस पी से अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड जी तक के प्रावधान शामिल हैं। नेक्स्ट, संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, इसमें नगर पालिकाओं से संबंधित अठारह विषयों को शामिल किया गया तथा ये अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस डब्ल्यू से संबंधित है। नेक्स्ट हम बात करते हैं नगर पालिका की। तो शहरी क्षेत्रों में व्यवस्था को बनाए रखने के लिए नगर निगम कार्य करती है। यह सड़कों पर रोशनी की व्यवस्था, कूड़ा इकट्ठा करने, पानी उपलब्ध कराने आदि का काम करती है। कौन? नगर पालिका। छोटे कस्बों में कार्य करने वाली निकाय नगर पालिका कहलाती है। यहाँ पर भी हम यही देख सकते हैं, एक होती है नगर पंचायत, एक नगर पालिका परिषद और यहाँ पर नगर निगम। सबसे ऊपर कौन है? नगर निगम। यहाँ पर नगर पालिका परिषद, यहाँ पर नगर पंचायत। तो छोटे टाउन, ये थोड़े शहर जो बड़े हैं, ये महानगर। ठीक है, यहाँ पर मेयर होता है प्रमुख। यहाँ पर, यहाँ पर अगर देखा जाए तो वो भी नगर पालिका परिषद का एक अध्यक्ष होता है, जिसे चेयरपर्सन कहते हैं। यहाँ पर भी चेयरपर्सन ही होता है। ठीक है, तो जिला परिषद पंचायती राज व्यवस्था के शीर्ष स्तर के रूप में जिला परिषद की व्यवस्था की गई है, जो कि जिले के स्तर पर विकास की योजनाएं बनाती है। जिला परिषद के निर्वाचित सदस्य मिलकर जिला प्रमुख तथा उप जिला प्रमुख का चुनाव करते हैं। नेक्स्ट, जिला परिषद के निर्वाचित सदस्यों के अतिरिक्त जिले की पंचायत समितियों के प्रधान, जिले से निर्वाचित विधानसभा सदस्य, जिले से निर्वाचित लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्य भी जिला परिषद के सदस्य होते हैं, जिन्हें राज्य के विधानमंडल द्वारा प्रतिनिधित्व दिया जा सकता है। नेक्स्ट, जिला प्रमुख को जिला परिषद के समस्त कार्यों में मदद करने के लिए राज्य सरकार द्वारा एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति की जाती है। जिले के समस्त विकास कार्यों का उत्तरदायित्व जिला परिषद का होता है। हम देखते हैं पार्षद क्या है। तीन तरह के स्थानीय निकायों में स्थानीय लोगों द्वारा अपने अपने प्रतिनिधि चुनकर भेजे जाते हैं, जिन्हें पार्षद कहा जाता है।
चुनाव राज्य के चुनाव आयोग द्वारा कराए जाते हैं। वार्ड का कोई भी वयस्क नागरिक जो 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो पार्षद का चुनाव लड़ सकता लड़ सकता है। कितने? 21 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। नेक्स्ट, कुछ पार्षद मिलकर समितियाँ बनाते हैं जो विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श करके निर्णय लेती हैं। नेक्स्ट, पार्षदों की समितियाँ एवं पार्षद विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का काम करते हैं, वहीं उन्हें लागू करने का काम आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारी करते हैं। नेक्स्ट, इनकी नियुक्ति सरकार द्वारा की जाती है जबकि पार्षद निर्वाचित होते हैं। तो प्रशासनिक कोई भी कर्मचारी होगा उनकी नियुक्ति कौन करेगा? सरकार। नेक्स्ट, सारे वार्ड के सदस्य पार्षद मिलते हैं और सबकी सम्मिलित राय से एक बजट बनाया जाता है, उसी बजट के अनुसार पैसा खर्च किया जाता है। नेक्स्ट, पार्षद यह प्रयास करते हैं कि उनके वार्ड की विशिष्ट ज़रूरतें परिषद के सामने रखी जा सकें। नेक्स्ट, निगम अलग अलग तरीकों से पैसा इकट्ठा करता है। इसका बड़ा भाग लोगों द्वारा दिए गए कर के रूप में सामने आता है। कर वह राशि है जो लोग सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई सुविधाओं के लिए सरकार को देते हैं। नेक्स्ट, जिन लोगों के पास घर होते हैं उन्हें संपत्ति कर देना होता है और साथ ही पानी और अन्य सुविधाओं के लिए भी कर देना होता है। नेक्स्ट, किसी वार्ड के अंदर की समस्या को लेकर लोग पार्षद से संपर्क कर सकते हैं या विरोध प्रदर्शन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट, पैसा बचाने के लिए कई नगर निगम ने कचरा उठाने और ठिकाने लगाने के लिए ठेकेदार रख लिए हैं। यह निजीकरण का उदाहरण है। नेक्स्ट, नगर निगम ने ही सुझाव दिया था कि खाने पीने और गलने वाली चीज़ों को एक कूड़ेदान में डालें और प्लास्टिक, कांच जैसी न गलने वाली चीज़ों को दूसरे कूड़ेदान में। जब हम अपने कचरे की छटाई कर देते हैं तो न तो निगम वालों का काम थोड़ा आसान हो जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं उन्नीस सौ चौरानवे में सूरत शहर में भयंकर प्लेग फैला था। सूरत भारत के सबसे गंदे शहरों में से एक था। अब हम बात करते हैं अपने क्विज टाइम की। तो पहला, शहर कहने के लिए कम से कम कितनी जनसंख्या होनी चाहिए? पहला 2000, दूसरा 3000, चौथा 5000 और तीसरा 5000 और चौथा 4000। तो कितना? 5000। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये कथन दिया गया है, भारतवर्ष की स्थानीय संस्थाओं को मोटे तौर से दो श्रेणियों में रखा जा सकता है। पहली, नगरों की देखभाल करने वाली संस्थाएं, ग्रामीण क्षेत्रों की देखरेख करने वाली संस्थाएं। रीजन कारण क्या है, बे शहर बे बड़े शहर जहाँ जनसंख्या पाँच लाख से ज़्यादा हो और जहाँ और वहाँ सालाना आय एक करोड़ से ज़्यादा हो तो वहाँ नगर निगम बनाए जाते हैं। तो दोनों कथन सत्य हैं। तो यहाँ पर हम ए ऑप्शन को चूज कर लेते हैं। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक ग्राम पंचायत का प्रमुख कहलाता है। पहला वार्ड पंच, पंचायत सचिव, प्रधान और सरपंच, ये दोनों एक ही होते हैं। तो ग्राम पंचायत का प्रमुख क्या कहलाता है? प्रधान या सरपंच। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पंचायती राज व्यवस्था की ग्राम स्तर की संस्था को कहते हैं। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कौन? ग्राम पंचायत।
पांचवा क्वेश्चन, यह क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि ग्राम पंचायत जवाबदेह होती है किसके प्रति? वार्ड पंच के प्रति, पंचायत सचिव के प्रति, सरपंच के प्रति, ग्राम सभा के प्रति। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है जिसका आंसर आप कमेंट करके हमें दे सकते हैं। साथ ही साथ हमें बता सकते हैं कि आपको इस वीडियो का कौन सा सेगमेंट अच्छा लगा। आप हमारे इस चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आपका हमारे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।